19 करोड महिलाओं को गरबाश शेय कि यह बीमारी जानकारे के अभाव में नहीं होता है लाज कैसे रखें यूटेरस का खयाल आप दीख रहे हैं दखबरदार न्यूज ये न्यूज चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार National Institute of Health के मताबिक हमारे देश में इस वक तकरीबन 4.2 करोड महिलाएं एंजो मैच्रियों से से जूज रही हैं विश्व स्वास्त संगठन यानी जबलू एजों के मताबिक पूरी दुनिया में 10 प्रतिशत यानी तकरीबन 19 करोड रिप्रोडक्टिव एज की महिलाओं को इसका सामना करना पड़ता है बहुत बार महिला को तो ये पता भी नहीं होता कि उसके शरीर में ये बीमारी पल रही है पीरियट्स के दोरान हावी ब्लीडिंग पेट में असहनी दर्द क्रैम्स पैल्विक पेइन होने पर जब कोई महिला जोक्टर के पास जाती है तो जाज के बाद इस बीमारी का पता चल पाता है हाल ही में ऐसा ही कुछ बॉलिवोड एक्टरिस शिल्पा शेटी की बहन शमिता शेटी के साथ हुआ उनकी एंडो मैट्रियो से सरजरी हुई है सरजरी से पहले शमिता ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक वीडियो शेयर कर इसकी जानकारी दी उन्होंने महिलाओं को यूटेरियस की इस बीमारी से साफ़धान और जागरुक रहने की सलाह दी इसलिए आज सेहत नामा में बात करेंगे एंडो मैट्रियो सिस की साथ ही जानेंगे के एंडो मैट्रियो सिस के लक्षन क्या है एंडो मैट्रियो सिस का इलाज और इससे बचने के उपाय क्या है महिलाओं अपने गर्बाश्य का कैसे खयाल रखें Andometriosis क्या है और यह क्यों होता है कानपुर की इस त्री रोग विशेशके डॉक्टर दीपती शुक्ला बता दिये हैं कि Andometriosis महलाओं के योडेरस यानि गर्बाशे से जोड़ी बेमारी है Andometrium periods के दौरान हर महिने बिलीडिंग के रूप में शरीर से बाहर निकलता है इसमें ब्लड बाहर निकलने की बजाए अंदर ट्यूब में ही जम जाता है कई health studies से पता चलाया है कि पूरी दुनिया में हर 10 में से एक महिला को endometriosis है यह बीमारी महिलाओं में 5 पर्यानी infertility का भी प्रमुक कारण है इस परिशानी से जूज रही महिला को conceive करने में मुश्किलें आ सकती है endometriosis society of India के अनुसार लगभग 2.5 करोर महिलाओं को endometriosis है यह सबसे जादा 30 से 45 साल की महिलाओं में होता है endometriosis के लक्षण में से एक pelvic pain और infertility endometriosis का प्रमुक्लक्षण यह है कि इसमें pelvic pain होता है pelvic pain का अर्थ है नाभी के नीचे पेट और कमर में दर्थ आम तोर पर यह periods के समय ovulation यानि जब एक ovaries से निकलकर फैलो पीन ट्यूब में आता है कि दोरान या यान संबंद के समय होता है यह दर्थ हलका या बहुत जादा भी हो सकता है साथ ही लगाता ठकान और कमजोरी भी महसूस होती है भारत में आम तोर पर endometriosis का पता अकसर दो ही इस्तितियों में चलता है एसेहनिया पीरेट स्पेन होने पर गर्ब धारण न कर पाने पर उसका कारण यह है कि endometriosis में यूटेरस की दिवारों पर होने वाली अन्यूज़ल टिशू ग्रोथ और ब्लड क्लॉड कम या जादा कैसे भी हो सकते हैं कई बार ब्लड क्लॉड कम होते और दर्थ बहुत ज कारण में समस्या आ रही हो उन्हें यह समस्या होती है endometriosis में गर्बाश है और ओवरीज के आसपास जो ब्लड जमा होता है उसके कारण ओवरीज से अंडे रिलीस नहीं होते और फटिलाइजेशन नहीं हो पाता अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें लोग सभाज चुनाओं के बाद किसके सरबर सजीगा ताज मोदी सरकार के पिछले 10 साल में देश में कितना हुआ विकास बिना बाद को घुमाए दाखबरदा न्यूज आपको दिखाएगा हकिकर इसमें है जनता का भरोसा कौन करेगा देश पर राच